बता दें कि कोरोना की जंग में लगातार ये योद्धा लड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। हर जगह इन वॉरियर्स की वाहवाही हो रही है। वहीं अभिभावक संघ द्वारा कोरोना वॉरियर्स हमारे शहर की पुलिस सी ओ प्रथम अशोक कुमार, प्रेमनगर थाना प्रभारी बलवीर सिंह और कोहाडापीर चौकी प्रभारी अवधेश सेंगर और क्षेत्र में मौजूद सभी पुलिस फोर्स का सम्मान किया गया। Shahjahanpur में राजकीय कन्या इंटर कॉलेज तिलहर के निरीक्षण दौरान जिलाधिकारी इंद्र विक्रम सिंह ने कहा कि अन्य प्रदेश में आने वाले प्रवासी मजदूरों को चौदह दिनों के लिए क्वारंटाइन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि पाँच से छह दिनों के बाद अन्य प्रदेशों के प्रवासी मजदूरों की आने की सूचना शासन स्तर से प्राप्त हुई है, जिसमें हरियाणा स्टेट से लगभग छह सौ प्रवासी मजदूरों की आने की आशंका जताई जा रही है, जिसको ध्यान में रखते हुए तहसील स्तर पर चौदह दिनों तक प्रवासी मजदूरों को क्वारंटीन करने की व्यवस्था की जाएगी। श्री सिंह ने अधिग्रहित राजकीय कन्या इंटर कॉलेज में शौचालय की व्यवस्था देखी। विद्यालय में लगभग सोलह शौचालय हैं, जिस पर जिलाधिकारी ने संतोष व्यक्त किया। उन्होंने कहा कि प्रवासी मजदूरों की नहाने के लिए अच्छे तरीके से व्यवस्था की जाए।
अभी ये नहीं बताया जा सकता क्योंकि ये अलग अलग स्टेट में गए हुए बहुत सारे लोग हैं, लेकिन फिलहाल की सूचना के अनुसार हरियाणा से लगभग छह सौ की संख्या में Shahjahanpur जनपद में ऐसे मजदूर आएंगे विगत दो चार दिनों के।
बुलंदशहर में शासन द्वारा जनपद के लिए नामित किए गए नोडल अधिकारी आयुक्त मेरठ मंडल श्रीमती अनीता सी ने आई जी श्री दीपक रत्न द्वारा शिकारपुर कस्बे का निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान कस्बे में कोरोना पॉजिटिव के केस अधिक आने पर पूरे कस्बे को सील किए जाने की स्थिति का जायजा लिया गया। वहीं कस्बे में आवश्यक वस्तुओं की उपलब्धता, स्वास्थ्य संबंधित अन्य आवश्यकताओं के बारे में जानकारी भी ली गई। मेरठ में थाना जानी के क्षेत्र के गांव रसूलपुर धोलड़ी में अज्ञात हमलावरों ने बुजुर्ग पति पत्नी की धारदार हथियार से हत्या कर दी। दोनों के शव घर के अंदर मिले। इस घटना से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और फॉरेंसिक की टीम जांच पड़ताल में जुटी हुई है।
खबर चंदौली से है, जहां पर इलिया थाना क्षेत्र के जिगना गांव के राम दुलारे यादव की रात में किसी समय धारदार हथियार से हत्या कर दी गई, जिसकी खबर सुनते ही क्षेत्र में सनसनी फैल गई। सूचना के अनुसार मृतक घर से लगभग पच्चीस मीटर दूर खलिहान में रोज की तरह सोया हुआ था। मृतक रोज पशुओं का चारा लेकर खलिहान से लगभग चार बजे घर पर पहुंचकर पशुओं को चारा डालता था। जब वह आज नहीं पहुंचा तब उनकी पत्नी ने टॉर्च लेकर बुलाने पहुंची, लेकिन वहां का नजारा देखकर वह सन्न रह गई। सूचना पाकर पहुंची पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। मुजफ्फरनगर में बिन मौसम बरसात हुई, जिससे किसानों की तैयार अनाज की फसल बारिश से बर्बाद हो गई है। बता दें कि तेज बारिश व हवा से गेहूं की तैयार फसल खेत में खड़ी हुई थी, जिससे लॉकडाउन में बारिश के से किसानों का लाखों का बड़ा नुकसान हुआ है। शहरी क्षेत्रों के साथ भोपा, मीरापुर, जानसठ, मंसूरपुर इलाके में सुबह से तेज बारिश हुई। और इस बीच वक्त एक छोटे से ब्रेक का हो चला है। ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होते हैं।
आप देख रहे हैं के KNEWS, खबरों का सारथी।
खुद ही को आजमाया है तो ये अंदाज आया है, खुद ही को आजमाया है तो ये अंदाज आया है।
तुम में भी मैं हूं। शुद्ध प्लस पान मसाला।
आप देख रहे हैं के KNEWS, खबरों का सारथी।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है।